Peaceful one. Peace and peace.
World peace, peaceful
Peace, peaceful.
Peace.
Peaceful development or peaceful rights, peaceful, peaceful development, peaceful development, peace.
peace, peace.
The parade ended with a nuclear missile formation.
दो चीज़ें भारत में आज काफ़ी फैली हुई हैं। एक चाइना से आया हुआ कोरोना वायरस जिससे मेडिकल केसेस बहुत बढ़ रहे हैं और दूसरा चाइना का TikTok जिससे आजकल पुलिस के केसेस बहुत बढ़ रहे हैं। TikTok आज भारत का बहुत ही पॉपुलर ऐप है जिससे बहुत एंटरटेनिंग वीडियोस बनाए जाते हैं और शेयर किए जाते हैं। इंडिया के बहुत लोग इसे डाउनलोड करके इसमें इन्वॉल्व रहते हैं और पसंद भी बहुत करते हैं। पर TikTok असल में इंडिया के लिए एक बहुत ही बड़ा सिक्योरिटी थ्रेट है, जो चुपचाप अपना काम बैकडोर में चाइनीज़ कम्युनिस्ट पार्टी के लिए किया जा रहा है और शायद कोई इस पे ज़्यादा ध्यान भी नहीं दे रहा। 2017 में एक चाइनीज़ कंपनी बाइट डांस ने सोशल मीडिया ऐप म्यूजिकली को एक बिलियन डॉलर में खरीदा। म्यूजिकली TikTok का पुराना नाम है और म्यूजिकली को प्रोग्राम करने वाले प्रोग्रामर भी चाइना के शंघाई से हैं। बाइट डांस ने म्यूजिकली का यूज़र डेटाबेस TikTok से मर्ज किया और इसी तरह शुरुआत हुई TikTok की। तो अब ये सवाल आता है कि क्या फ़र्क पड़ता है कि TikTok चाइनीज़ कंपनी है? तो जानिए इस वीडियो में। जैसे इंडिया में इंटेलिजेंस ब्यूरो है, वैसे चाइना में मिनिस्ट्री ऑफ़ स्टेट सिक्योरिटी के नाम से एजेंसी है जो बिल्कुल इंटेलिजेंस ब्यूरो जैसा काम करती है, पर इसके काम कुछ थोड़े से ठीक नहीं है। साथ में चाइना के डेटा प्राइवेसी के लॉस कुछ अलग ही किस्म के हैं। इनफैक्ट चाइना में डेटा प्राइवेसी नाम की कोई चीज़ ही नहीं है। इसका मतलब चाइनीज़ लॉ के हिसाब से चाइना की हर कंपनी को अपना यूज़र डेटाबेस चाइनीज़ गवर्नमेंट या मिनिस्ट्री ऑफ़ स्टेट सिक्योरिटी के साथ शेयर करना पड़ेगा, अगर कम्युनिस्ट गवर्नमेंट ने मांगा तो, जिसे वो कंपनीज़ मना नहीं कर सकती हैं। इसका मतलब बाइट डांस जिसका ऐप TikTok है, जो घूम फिर के एक चाइनीज़ कंपनी है, उसको अपना यूज़र डेटाबेस चाइनीज़ गवर्नमेंट को देना ही पड़ेगा, चाहे या ना चाहे। अभी फ़िलहाल ही अफ्रीका से आई हुई खबर में पता चलता है कि चाइना दोस्ती के नाम पर सर्वर बिल्डिंग्स को बना के अफ्रीका का डेटा चोरी कर रहा है और इसी तरह अफ्रीका के पॉलिटिशियंस पे पूरी नज़र रख रहा है। ऐसा तो है ये चाइना, पर छोड़िए उसे। बात करते हैं TikTok के यूज़र डेटा में से चुराया क्या जाता है। असल में उस डेटा में आता है आपके ईमेल आईडीज़, आपकी लोकेशन, आपकी सारी कैमरा एक्टिविटीज़, मैसेजेस एक्टिविटीज़ वगैरह वगैरह। चाइना डेटा चोरी कर रहा है, ये यूएस के पॉलिटिशियन ने खुद कहा है। देखिए।
But it is owned by a Chinese company that includes Chinese Communist Party members in leadership, and it is required under Chinese law to share user data with Beijing. And TikTok has admitted that it has sent user data to China. To put it bluntly, this is a major security risk. And what kind of data is TikTok collecting as it runs on our phones? A heck of a lot more than you would think.
Images, of course, that users post. But TikTok also collects information about the messages that you send, about the apps that you use, the other apps on your phone. It collects the sites that you visit. It collects your search history. It collects your keystrokes. It collects your location data. It stores all of this and maybe lots, lots more. And I can tell you,
आज इंडिया में TikTok के कुछ कंटेंट की वजह से लोग जेल में जा रहे हैं, पर शायद से चाइना इसको सेंसर नहीं करना चाहता। TikTok या फिर कम्युनिस्ट पार्टी अगर कुछ सेंसर करता है तो बस एंटी चाइनीज प्रोपेगेंडा वाले कंटेंट जैसे Tibetan revolution, Hong Kong protest या ताइवान की फ्रीडम। और ये सेंसरशिप सिर्फ चाइना के अंदर ही नहीं बल्कि दुनिया के किसी भी कोने में अपलोड किए गए कंटेंट में जो चाइना को एंटी चाइनीज प्रोपेगेंडा लगता है उसे वो चाइना में बैठे-बैठे ही डिलीट कर देता है। इंडिया में 70% से ज़्यादा लोग TikTok में इन्वॉल्व हैं। इसका मतलब इतना सारा डेटा वर्चुअली चाइना के पास है। एक बार फिर देखते हैं कि क्या परमिशंस देनी पड़ती हैं TikTok को।
TikTok also collects information about the messages that you send, about the apps that you use, the other apps on your phone. It collects the sites that you visit. It collects your search history. It collects your keystrokes. It collects your location data. It stores all of this.
शायद इन सब परमिशंस को देने का आम जनता खतरा महसूस नहीं कर पाती। खतरा नेशनल सिक्योरिटी का तब और बढ़ जाता है जब डिफेंस या मिलिट्री पर्सनल्स या उनके परिवार वाले इस ऐप का इस्तेमाल करते हैं। वैसे भी इंडिया और चाइना के बीच आजकल जिस तरह की टेंशन चल रही है उस हिसाब से तो चाइना पक्का इस ऐप का पूरा इस्तेमाल उसके फ़ायदे के लिए ज़रूर करेगा। तो देखा आपने कि किस तरह TikTok एक छोटा सा ऐप जो एंटरटेनमेंट के लिए है पर वो बैकडोर से इंडिया के लिए कितना घातक साबित हो सकता है। ये डिसीजन आपका है कि आप इस ऐप को इस्तेमाल करना चाहते हैं या इसको अपने फ़ोन से हटा के भारत को एक सिक्योर देश बनाना चाहते हैं।
I'll be back.